है गाइस वेल्कम बैक टो दे चैनल ओफ आयरवेदा मारा थे तर आता तुम्हें जा एक्जाम ची फाइनल कुरुशियल वेड आले लिया है आनि हाँ वीडियो तुम्हाला फक्त हे एक्स्प्रेइन करने साथ ही कि तुम्हें पिपर कसा लिया पैजे अनि आनि भी तुम्हाला आएंपी क्वेश्चन चे लिस्ट के लिली हुतीं आयरेली होप कि तुम्हें त्यातले सग्रेई टॉपिक्स कवर के लिया स्थेल बिकॉस दोजाव वेरी इंपोर्टन पंतरी आज आज आपन यह शॉट वीडियो बगग हुया कि पेपर प्रेजेंट कस करेंचे आनि तया सोबत अपन हेपन बघुया कि कौन कौनते क्वेश्चन्स आपलेला महत्वा चे यह उशक्ताद तो लेट्स स्टाट विद धुवेश्चन्स आपला जो टॉपिक आहे तो आहे शरीर अपक्रम्निया अनि शारीर या टोटल एचा वर्ती आनि परिभाशा शारीर वर्ती आपलाला टोटल दहामारकाचे क्वेश्चन्स यह ना रहेद तर शरीर अपक्रम्निय में मधे मी तुमाला एक्स्प्लेइन के लेले अतकी शडंग शरीर आहे त्यानंतर गर्भूत पत्ती आहे त्यानंतर 25 तत्व पूरुष आहे यह सग्ड़ प्रश्ण तुमाला पड़ू शक्ताद पन चांसे स्खुप कमी आहे त्यानंतर मृत संशोधन विधी तर खुबस महत्वाची आहे तर त्यानंतर तुम्ही हे सग्ड़ टॉपिक्स त्या मधे कवर केले पाई जे त्यानंतर परिभाशा शरीर मधे जे कूर्चव अगेरे आहे त्या प्रामाने मी तुमाला एक क्वेश्चन नहीं काड़ लो त चक्तो ऐस पर द पाटन सू आपन जर पेपर वन बगितला तेची जी फर्स्ट थीम बगितली दाट इस थीम ए त्याट जे आहे तोटल अपले रहे दाहा मार्का जा क्वेश्चन असना रहे तोटल दाहा मार्क साहे तर तेचा तुन MCQ पन असना रहे SAQ पन आहे पन LAQ नही चक्तो त्यान अंतर हे महत्वा चे आहे त अनी यूज्वेली परिभाशा शारीर मदे तुम्हाला MCQ पन पडू शक्तत की कुर्च किती आहे त परत असनायू किती आहे त परत डिफरेंट टाइपस ऑफ एचावर संख्या बेस्ट MCQ खुब महत्वा चे असना रहे त्यान प्लैसेंट नोटस में च escr़ता है मी ते सुधा तुम्हाला प्रोवाइड के लेली आहे त्यान अन्तर को के लिले ओं खाया नाइन यांद मांथ नवाप्मेंट के लिए गरभ शारीर में तुम्हार चे सगले महत्वा चे टोपिक्स घित लेली अधा गरभ शारीर जै त्या पन्जर एलेक्यू लाला, तर मेक्शोर कि तुम्हे ते डीप मदे विट डाइग्राम तेला नीटली एक्स्प्लेंड करनार आहेत। So, त्यान अंतर आपलाला एक एलेक्यू पन पढ़ू शकतो गर्भ शारीर वर्ती। त्यान अंतर आपलाला एक एलेक्यू पढ़ू शकतो गर्भ शारीर वर्ती। आपलाला एक एलेक्यू शकतो गर्भ शारीर आपलाला प्रट्रवा कर सकतो गर्भ शारीर वर्ती। महत्वाचे क्वेस्टिंस विचारतिल तेचा पिक्षा जास्तर डीप अस्ती शारीर मेद है तुम्हाला काही जास्तर विचार लजाओ शकनार नाही त्यान अंतर जे मौड़न जी ओस्टियोजी त्यावर डेफिनेटली एक अलिक्यू अनर आहे मेजर बोन साथ, हुमरिस, स्कैपिला, क्लाविकल, फीमर, तिबिया यह ओढ़े तरी शंबर टके करा अलोंग विच्टर नम बिकॉस देर इसा हाय प्रोबाबिटी फो थी बोनस तू कम इन दे एक्जाम सो दोज आर यूमरिस सिंस लास्ट जर तुम्हाला क्लाविकल आलेला है सो यहाँ वड़ेस, क्लाविकल चे प्रोबाबिलिटी थोड़ी कमी असु शकते बत ही में देला है यहाँ प्रोबाबिलिटी फिए खुप कमी आसते हैं यह प्रोबाबिलिटी खुप कमी आसते हैं यह उशक तो एक्जाम मदे सो आनि खुब जास्ता डीप का इनने चे गरज नहीं है तुम्हीं एक पेज भर जरी एचा उत्तर लीला तरी खुब सफिशेंट है कमित कमें तुम्हाला तीन मार्क तर डेफिनेटली भिट तिल त्याननतर पेशी शरीर सेम तुम्हाला पेशी शरीर से खुब लाहन है तो दू नोट स्किप अपर लिंग प्लीज दू स्टडी त्स त्याइप्स वेरी वेरी इंपोर्टन तेशे बारा प्रकार साहित लेहे ते को महत्वाचे स्थिल त्याननतर मायोलोजी मादे मी तुम्हाला इंपोर्टन मसल्स अफ अपर लिंग और लोवर लिंग दोनी कवर करूं नोट्स प्रोवाइट के लेहे तो आप्ली अटलीस तुम्ही नर्व सप्लाय ब्लड सप्लाय अनी डाइग्राम जाहे ते तुम्ही बेसिक काड़ू यह इंपुषकते एंप आप्लीस मादे डाइग्राम कारना खुम हत्वा चाहे तिस अटनमीर पिपर अड़ थे वहर राइग्राम खुच्छी नायु श्टरीर अन आर्थरोलोजी ना खू अटत इस वहरी वहरी निपक्तन अपटन सवार्टन ज्टन के लिले अहेट और अग् स्टुडेंस में तुम्हाला से सांगना तेम्परो मैं जोइन्स नहीं शक्केता कुप कमी अस्ते सो प्लीज दो फोकॉस अन दे शिक्स जोइन्स आप प्रकार दिले ले तनी ते महत्वा चेट तुम्ही आयरवेदा चे टोपिक स्किप करूश चकत नहीं आयरवेदा वर्ती जे टोपिक सहते खुप कमी है अनि खुप सर्टन है सो दो नौट स्किप आयरवेदा टोपिक्स अन मॉडन मदे मी जोडे शिकोले ते उड़े तर नकिस करूँजा आयरवेदा गारेंटी यू गुड मार्क्स और गुड रैंकिंग इन दे उनिवर्सिटी पेपर त्यान अंतर आपन नर्वस सिस्टम वर्ती ही हुए अता हमी तुम्हालो जोइंस लिए उन देते सग्रत इंपोर्टन आये शोल्डर और नी त्यान अंतर विल गो फर आंकल अल्बो व्रिस्ट कुप कमी अस्ते शक्यत आयने ची और हिप इस अल्सो इंपोर्टन अल्बो और व्रिस्ट जर तुम्हें स्किप केला कि वान उस्ते ते चे लिगामेंट जरी करून गेले तरी सफिशेंट आये अल्बो और विस्ट याओड डीपली स्टाइब लाइके लाथी तरी ताले ताना अधर अपन नर्वस सिस्टम वरती हूँ जर नर्वस सिस्टम वरती अपन आलो तर चांसे असतात की यूनो पाइनल कॉर्ड जरी तरूर नर्वस सिस्टम वरती है यूनो पाइनल यूनोलोज अल्वस सिस्टम ल्वस सिस्टम मधे प्लेंट अल्यूर्ण वरती तरी तरी स्टम वरती के लिए तरव रश। 210 इस दूरा सैं 100 इस दूरा सप्रोड फर्मत्त्त अनल थीःरॉड सभ्राव आह से पिति नहों पन माक्चा वर्षी कारन पिटिटरी ग्लान ला क्वेश्चन नहोता मनों चांसेज आहे कि या वर्षी तुम्हाला पिटिटरी ग्लान लाज विचारला जाओ शक्तो तुम्हाला जार स्टडी काराई जा सिल ता पैराथ होई रहे डानी हे सग्रे ग्लान खुब अन्नेसिसरी आहे अनी ओवर्राल क्वेश्चन पेपर मदे तुम्हाला एक दोन क्वेश्चन से अस्ता तस जे तुम्हाला 100 परसंट ये नाही so you should be prepared mentally की ज़र तुम्हा hah 100 Marks ये prevention पेपर है so there is going to be at least 10 Marks से क्वेश्चन जे तुम्हाला ये नार नाही and which is okay विकोज क्वेश्चन तुम्हाला 90 Marks से questions ही ते तुम्हाला 90 Marks से प्वेश्चन से ये ता है so focus on writing the 10 Marks, sorry writing the 90 mark and forget about the 10 Marks you don't know about okay so that आपला थीम वाइस पर ने क्वेशन पेपर काड़ून प्रोवाइड के लेला आहे आपले जल एले की हुज आहे ते यूजूली थीम बी वर्तिया है और थीम बी इस अबाट गर्भ शरीर और दी एम्ब्रेयोलोजी ते आन अंतर थीम सी वर्तिये का है आपला एंडोक्रिनोलोजी नर्वस सीस्टम की वा लिम्फाटिक सिस्टम वर्ति एकादा एले क्यों यह उशक तो यह आपला एले क्यों पैटन आहे अधा में तुम चाहे बेसिक सगड़ कवर के लेला और लेली होप यह पेपर गोज वरी वरी वेल नौ अधा पेपर कसा लिहाइचा हाज अर तुम चाहे प्रष्ण अयोजी शेल का आई वोड डायरिकली से प्लीस गो थ्रू थू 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 धाटन गयाचे त्यान अंतर जे तुम्हाला confident अस्तिल if you know all the four SAQs और all the four LAQs please go and write that first मी जर पेपर वाचला नी माला सवाटला कि नहीं माला आचे 8 SAQ नेट ये ता है अनी चार LAQ मेदे माला थोड़ा सव डाउटफुल हा है तो मी आधी ते 8 SAQ लिऊन काडना है त्यान अंतर चार LAQ त्यान अंतर चार LAQ तो वो एचानी काई होनार कि examiner वर्धी तुम्हा इंप्रेशन चान पढ़ना रहे तो बिसाइड दिस जर तुम्ही अजुने पॉइंट कंसिडर के ला जरी तुम्ही 8-8 SAQ ले ले तुम्हा ला पर SAQ लिए 3 मार कभट ले तुम्हा अंतर अंतर तीन मार कभिटना रहे तुम्हाला पर E Pas वह सुम्हार चार LQ ले ने तुम्हाला पर E Pas then completing the SCQs and if you write them very well you can also be turned into it and MCQs are very good so do not worry about the MCQs please do focus on your paper very well okay do not worry about the MCQs and diagrams are very important that I have learned that the diagrams are the same as possible as possible as possible as possible do not mess around with the examiner's point of view of checking the paper so better focus on what you know and how you can present the paper very well do not highlight any of the point and I don't have to do anything exactly that you should use pen or pencil so I would suggest that your pen needs to be done because online scanning will be done so that your diagram will be printed and you will be able to get your marks on the same page okay then we have one thing that the papers are in the previous year so first write the definition of the body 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 of course the question is you have to get the diagram of fetal circulation and I have to provide it with a proper explanation number and types of asthi according to ayurveda which you all know so shloka is very important because one-liner shloka is very good so I would suggest I hope that you have the shlokas still and do focus on the shlokas now I know this might be an out-of-the-box question for you but many chief comments. so you can imagine how much it is What you think. whyе what's the problem how you 인he what you've guessed at least do कि तोन मारकतर नकीज भिटनर तयानांतर डाइफ्राम मसल आले लिये मसल साथी में तुम्हें से डाइफ्राम पन घित लेला है तयानांतर अश्टवीद संधी अकॉर्डिंग टू शुशुरुद माहीती ये सग्रना क्वेश्चन घित लेला है खुब ईजी ये ता तुम्ही तेचे एग्जांपल से लेले ता एग्जामिनर डबल इंप्रेस होन जाना रे तुम्हे हे पाट्समार का हातात ले असना रहे तयानांतर डिस्क्राइब पारथायराइड ग्लेंड हाँ पने question थोड आउड बॉक्स आलेला है बत यूनो ता फॉंक्शन सव पारथायराइड ग्लेंड यूनो इस डाइग्रम अट लीस्ट यौड़जरी तुम्हे तुम्हाला दॉनमार का भेटना रहे पारथायर द॥ायराइड ग्लेंड любов पार्यराइड ग्लंड अट यौन लीस्ः दुम्हाला दो इसकeveryone नांतर ल्हट सूप्रायर नउट ग्लेंड तुम्हारा इसक conflicting ब्लंड य। ।ैंनांतर वान बग्यों इसक्राइड ने जुटभ ग्वाराइड इनर गैंड में तुम्हाला किड्नी चावेड़स थोड़सा सांगित लेलो हता, so I hope तुम्हाला महीती अस्तिया बेसिक्स तरी तुम्हाला महीती अस्तिया स्पाइजे okay, so त्यान अंतर आपन लेकुवरी हुया, write the definition of Garbha according to Shushrit and describe so which is very simple for you, Tyanantar describe clavicle, I have provided you with clavicle and it's notes, the answers is, I have the scapula femur tibia, this is the most important thing Tyanantar knee joint in detail, so do focus on shoulder joint this year, then we have cerebellum in detail which also is already taught to you Tyanantar अपन समर सब अगुया पेपर कसा होता, sorry, winter सब अगुया पेपर कसा होता short note on Sharanga Shereer, easy again structure of sperm, come on, I have provided you with those notes then write the types of bones according to Ayurveda, you know that too describe Prakrit and Vikrit Swaroop of Kesh adha Kesh, dhanta dhala, dhanta dhala, यहावड is chanchas ka sha chi hasna re, nakha chi hasna re, so do focus on nakha also then write the number of Peshi according to Ayurveda, write the origin, insertion, nerve supply and action of biceps brachy biceps brachy suddha मी तुमाला नोट्स मदे प्रोवाड के लेला हे and origin, insertion, nerve supply, suddha हे तयाद plus action पन आहे, and Peshi according to Ayurveda, you know it too well then we have number of Snayu and its types then we have number of questions, then we have number of questions describe the border, surfaces, blood supply and nerve supply of thyroid gland we have number of PTT ternin, which is important gland then thyroid gland is coming Cerebral Spinal Fluid, CSF CSF is a very important topic this is the only question or 8 questions that you have a little difficult and you have to speak mentally prepared and you have to speak mentally prepared that there are two questions that you have no exam so do not panic over those two questions what does describe Garbha, Vridhikar Bhav I have taught you all this also scapula, hip joint and spinal cord in detail so do study for Cerebram this year very well okay, that might come for your exams so you have two question papers literally and we know that there are only one to two questions in your exams so I would suggest you all do focus on the presenting skills of your you know, paper because that is very important now all the best for your exam and write the paper with the best efforts you have till now because you have to score good marks at least for those students who have started studying before one month write good papers so that you would at least get passed in the exam and I would suggest you all the very best and may your paper go the best for anatomy thank you friends bye bye